Hello hello everyone, welcome back to my channel, welcome to another new blog. मैं हूं मौसमी और आप लोग देख रहे हो माय लाइफ माय जर्नी. आज दिन मंडे और अभी आफ्टरनून का टाइम है, शायद पाँच बज रहा था। अभी से मैं अपना ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। आई होप कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। तो चलिए आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ my afternoon to night time kitchen cleaning routine. मैं क्या क्या करती हूँ वही मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैं पहले झाड़ू लगा रही हूँ। सुबह एक बार मैं झाड़ू लगाती हूँ, पोछा लगाती हूँ और शाम के टाइम में भी और एक बार मैं झाड़ू लगा लेती हूँ दिया जलाने से पहले। तो यहाँ पर देखिए झाड़ू लगाना मेरा हो गया है। तो अभी मैं जाऊँगी छत पे कपड़े लेने के लिए। तो देखिए छत पे हम आ गए हैं और अभी थोड़ा सा वर्क कर रहे हैं। और ये जो कपड़ा आप लोग देख रहे हो ना, ये सिर्फ हम लोगों का ही है। और जितने सारे कपड़े था जिन जिन लोगों का, तो वो सब लेके चला गया है। और अभी सूरज मामा ना जस्ट डूबने वाला है। तो दिखने ये देखिए नज़ारा जो है ना बहुत ही सुंदर लग रहा था। तो और ये वीडियो जो है ना बेटू बना रहा था, तो इसलिए कैमरा इधर इधर हिला रहा था। सोनू अभी खेलेगा, ये बोल रहा था कि मम्मी मुझे थोड़ा सा खेलना है। जब भी हम छत पे आते हैं दोनों तो आप लोगों को पता ही है थोड़ा सा खेलते हैं और बेटू का भी मूड अच्छा हो जाते हैं, क्योंकि अभी ठंडा ज़्यादा है तो बाहर हम नहीं लेके जाते हैं इसे। और समर के टाइम में ना, शाम के टाइम में हम इसे पार्क में लेके जाते हैं, तो ये थोड़ा सा खेलेगा। और ये देखिए सूरज मामा है जस्ट डूबेगा तो बहुत ही सुंदर लग रहा था दिखने में। तो अभी जो है रात का नौ बज रहा था और मैं आ गई हूँ डिनर बनाने के लिए। तो छत से आने के बाद मेरा बहुत सारा काम था वो किया। घर पे दिया जलाना था, उसके बाद बेटू को थोड़ा सा बिठाया था पढ़ने के लिए, जितने सारे कपड़े लेके आया था वो भी फोल्ड करना था, वो मैं आप लोगों के साथ नहीं शेयर की हूँ। और आज देखिए मैं डिनर पे बना रही हूँ पूरी, ये मसूर दाल का पूरी है। तो दोपहर का दाल थोड़ा सा रह गया था तो वही देखिए मैं पूरी बना रही हूँ। मसूर दाल के साथ मैं मिक्स किया था थोड़ा सा सॉल्ट और उसके साथ थोड़ा सा ऑयल देके आटा को अच्छे से गूंद लिया था। और यहाँ पर देखिए बेटू को ना बहुत ही ज़्यादा भूख लग रहा था, तो इधर उधर वो कर घूम रहा था खाने के लिए। और यहाँ पर देखिए सिर्फ मैं बेटू के लिए ही पूरी पूरी बना रही थी और हम लोगों के लिए ना बाद में बनाऊंगी, क्योंकि हस्बैंड का ड्यूटी आज बीस शिफ्ट है, दो बजे से रात दस बजे तक, तो दस बजे के बाद ही वो आएगा। अभी तक मतलब अभी मैं पूरी बनाऊंगी तो खाने में बिल्कुल ही अच्छा नहीं लगेगा, तो वो आने के बाद मैं गर्मा गर्म बना दूंगी। और यहाँ पर देखिए सिर्फ बेटू के लिए बना रही थी और मैं आप लोगों को दिखा रही थी कितने अच्छे से फूल रहा है पूरी। और पूरी के साथ मैं बना रही हूँ आज आलू दम या आलू डोसा बोल सकते हो आप लोग। तो बेटू को पहले दे देते हैं खाना, उसके बाद आलू दम बनाएंगे।
यहाँ पर मैं बना रही हूँ आलू दम। आलू दम बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर ऑयल डाल दिया है और ऑयल देने के बाद खड़ा जीरा खड़ा जीरा जब गर्म हो जाएगा तब यहाँ पर ऐड करना है ऑनियन। ऑनियन ब्राउन कलर हो जाने तक वेट करना है। तो ब्राउन कलर हो जाने के बाद यहाँ पर ऐड करना है अदरक लहसुन का पेस्ट और ये देने के बाद मैं दिया था थोड़ा सा टमाटो। टमाटो जब अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा तो एक एक करके मसाला डालना है। यहाँ पर देखिए मैंने डाल दिया है टर्मरिक पाउडर, कोरिएंडर पाउडर और जीरा पाउडर हाफ़ टी स्पून करके और उसके साथ मिर्चा पाउडर। तो ये देखिए पानी के अच्छे से मसाला को भून लेना है। तो मसाला जब अच्छे से भून जाएगा, यहाँ पर मैं आलू ऐड करूँगी। आलू मैं पहले से बॉईल करके रखी थी। तो ये आलू देने के बाद धीरे धीरे पकाना है। थोड़ा सा पानी दिया था मैंने यहाँ पर। तो देखिए ये आलू दम जो है बिल्कुल रेडी है। अब मैं इस गार्निशिंग के लिए मैं थोड़ा सा यहाँ पर दे रही हूँ कोरिएंडर लीव। तो चलिए खाना हमारा रेडी है रात का। आप लोग भी फटाफट आ जाओ हमारे साथ डिनर करने के लिए पूरी और आलू दम। और देखिए हम लोग बैठ गए हैं डिनर करने के लिए और हस्बैंड भी ड्यूटी से आ गया था। और आज ना मैं एक बहुत बड़ा मिस्टेक कर दिया। आज मैंने कलर के जो मिर्चा होते हैं ना वो डाल, वो डालना था, बट मैंने गलती से ना जो तीखा वाला मिर्चा है वो डाल दिया है। इतना ज़्यादा तीखा लग रहा है कि मत पूछिए, मेरे आँख में तो आँसू आ गया है। और बेटू भी खा रहा था और पानी पी रहा था। और यहाँ पर देखिए मैं भी पानी पी रही हूँ। तो आज का डिनर ऐसा हुआ कि एकदम आग में आँसू आ गया है। खाना इतना ज़्यादा तीखा था कि मुझे अभी भी पानी पीने का मन कर रहा है। सच में आज का डिनर में ना एकदम आग में आँसू आ गया है। और अभी देखिए इतने सारे बर्तन भी धोना है तो हस्बैंड को ये खाना बहुत ही पसंद आया क्योंकि वो ना तीखा खाना पसंद करता है और मुझे बिल्कुल ही पसंद नहीं है और बेटू भी नहीं खा सकते, बेटू तो छोटा है और मैं भी नहीं खा सकती तो वो कैसे खाएगा। और अभी देखिए इतना सारा बर्तन धो लेंगे हम तो ये चाकी बेलन जो है ना मैं ये मसूर दाल की पूरी बनाई थी तो इसीलिए धो रही हूँ, नहीं तो रोटी बनाने रोटी बना लेती तो ऐसे ही रख देती, बट पूरी पराठा जब मैं बनाती हूँ तो ये धो लेती हूँ। और अभी देखिए इतने सारे बर्तन धोने के बाद मुझे सिंक भी क्लीन करना है और उसके बाद जो है ना गैस भी क्लीन करना है। और मैं पीछे देख रही थी बेटू बदमाशी कर रहा था क्योंकि इसके पापा सोने चला गया है, बट ये नहीं जाएगा सोने, मेरे साथ ही जाएगा जब तक मेरा काम नहीं ख़त्म होगा ये मेरे पीछे पीछे घूमता रहेगा। तो इसलिए मैं देख रही थी कि ये क्या बदमाशी कर रहा था। तो देखिए यहाँ पर क्लीन कर लेते हैं फिर बातें करते हैं। जितने सारे बर्तन था मेरा धोना हो गया है और उसके बाद सिंक को भी अच्छे से क्लीन कर लिया है। और अभी देखिए गैस ओवन को मैं अच्छे से क्लीन कर रही हूँ क्योंकि सुबह उठ के गंदा किचन मुझे बिल्कुल ही अच्छा नहीं लगता है, तो इसलिए रात को मैं डेली किचन अच्छे से क्लीन करने के बाद ही सोने जाती हूँ। और सुबह उठ के फ्रेश किचन तो बहुत ही अच्छे लगते हैं हम सभी को। तो यहाँ पर देखिए बर्तन का स्टैंड जो है ना मैं यहाँ पर रख देती हूँ और उसके साथ साथ मैं थोड़ा सा ऑयल भी रह गया था तो पूरी तलने के बाद तो ये मैं ढक के रख दूँगी, कल खाना पका लूँगी। तो चलिए अभी बेटू को ब्रश कराना है और मैं भी ब्रश करूँगी और उसके बाद नाइट क्रीम लगाना है, फिर जाना है सोने। तो चलिए आज का ब्लॉग यहीं पर ही एंड करती हूँ। Good night, bye bye.